सिकंदर और सन्यासी यह उन दिनों की बात है जब सिकंदर भारत का पश्चिमोत्तर प्रदेश जीतने के बाद वहां का बेशुमार खजाना लेकर वापस युनान लोटने की तैयारी में था। तभी उसे विचार आया कि भारत से इतना कुछ ले जा रहा हूं तो क्यों न यह दान्द्यायन था उसने तो आते ही सिकंदर से उसे इस तरह बेवजह पकड़ कर ले आने का कारण पूछा। सिकंदर ने कहा घबराओ नहीं मैं तुम्हें ससम्मान अपने साथ युनान ले जाओंगा ताकि युनान के लोग भी भारत के सन्यासी को देख सकें। दान्द्य दान्द्यायन बोला हिए यव नराज, मुझे लोब देने की कोशिश मत करो, सन्यासियों को लोब से नहीं जीता जा सकता। मैं किसी कीमत पर युनान नहीं जाओंगा। सन्यासी की ऐसी अकड़ देख सिकंदर हस्ता हुआ बोला सुनो, मैंने पूरी धरती जीत ली, मुझे रोकने वाला कोई नहीं, सो, जब मैंने टेकिया है तो तुमको चलना तो पड़ेगा ही, और जब चलना ही है तो बहतर है कि राजी खुशी चलो। पुक्म तुरंट अमल में लाया गया और देखते ही देखते सन्यासी को रत के अधन बांध दिया गया। सन्यासी को बांधे जाते ही सिकंदर उनके पास पहुँच गया। और पहुचते ही थोड़ी अकर से पूछा क्या अभी तुम सोचते हो कि मैं तुम्हें नहीं ले ज फिर तुम्हारे पास रह जाएगा मेरा शरीर तो उसका तुम करोगे क्या। जो उसे दूसरों का मानसिक गुलाम बनाए हुए है। जो कोई, मनुश्य जहां कहीं हो वजैसा भी हो, सिर्फ मन से भय और लोब हटा ले तो वक्त सन्यासी ही है। क्योंकि फिर उसे खशन्भर को कोई गुलाम नहीं बना सकता। ये स्पश्ट समझ लेना की सन्यासी का अर्थी संपूर्णता से अपनी स्वतंत्रता की उद्भोशना है। क्योंकि बना स्वाइब मुन सकता है।